हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग पहुंच चुके हैं माइक्रोसॉफ्ट के थर्ड क्लास में। इस क्लास में आज हम लोग Cut, Copy, Paste और क्लिपबोर्ड के बारे में जानने वाले हैं। तो चलिए हम बिना देरी के अपने आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज का क्लास स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, इस चैनल के ऊपर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे आगे आने वाली क्लासेस की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। इस चैनल के ऊपर आपके लिए डेली क्लासेस आते हैं, आप उसका पूरा लाभ यहाँ पे उठा सकते हो। तो चलिए हम अपने आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। हम देखते हैं कि हम आज के इस क्लास में क्या-क्या सीखने वाले हैं। तो आज हम लोग सीखने वाले हैं टेक्स्ट, टेक्स्ट बॉक्स और स्लाइड को सिलेक्ट करना, और फिर उसके बाद हम लोग होम टैब के अंदर यूज़ करेंगे cut, copy and paste option का, और साथ ही में हम लोग क्लिपबोर्ड ऑप्शन का भी यूज़ करना सीखेंगे। तो चलिए हम बिना देरी के अपने आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। और आज का क्लास हमारा डेस्कटॉप के ऊपर होने वाला है, तो चलिए हम डेस्कटॉप के ऊपर चलते हैं। तो ये अभी हम आ चुके हैं अपने डेस्कटॉप के ऊपर, और अब मैं डेस्कटॉप के ऊपर स्टार्ट करने वाला हूँ PowerPoint को। तो चलिए हम PowerPoint को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ हमने PowerPoint को कर लिया है स्टार्ट। यहाँ पे मैं ब्लैंक प्रेजेंटेशन को सिलेक्ट कर सकता था, लेकिन मैं यहाँ पे अभी सिलेक्ट करूँगा JR Gurukul, जो मैंने पिछले क्लास में आपके साथ मिलकर एक यहाँ पे स्लाइड को क्रिएट किया था। इस वक्त मैं यहाँ पे इस जो मैंने पिछले क्लास में स्लाइड बनाए थे उसे मैंने सेलेक्ट कर लिया है। और मैं सबसे पहले आपको बतलाता हूँ कि टेक्स्ट क्या होता है। तो यहाँ पे ये अभी आपने ये जो देख रहा है, ये JR Gurukul या फिर एन ई लर्निंग प्लेटफॉर्म, ये दोनों टेक्स्ट हैं। हम कोई भी ए बी सी डी या फिर वन टू या फिर कोई भी सिंबल्स को जब हम एंटर करते हैं तो वो एक टेक्स्ट होता है। इसके हम लोग इसे सिलेक्ट करना सीखेंगे तो इसे तो हम बड़ी आसानी से सिलेक्ट कर लेते हैं। इसे अगर हम Cut या कॉपी या पेस्ट करना चाहें तो हम ये भी बहुत आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसे JR Gurukul को सिलेक्ट किया और यहाँ पे मुझे ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे एक Cut और कॉपी का। मैं कॉपी करना चाहूँ तो मैं यहाँ पे कॉपी पे क्लिक करता हूँ और मैं इसे फिर जहाँ पेस्ट करना चाहूँ मैं इसे बड़ी आसानी से यहाँ पे पेस्ट कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे एक एंटर प्रेस करता हूँ और यहाँ पे मैं इसे पेस्ट पे क्लिक करता हूँ और हमारा जो टेक्स्ट था वो यहाँ पे प्लेस हो चुका है। उसी तरह से अगर मैं चाहूँ तो इसे मैं यहाँ से सिलेक्ट करके Cut भी कर सकता हूँ। Cut करने के बाद मैं इसे दूसरी जगह चाहूँ तो मैं पेस्ट कर सकता हूँ। जैसे कि मैं इसे यहाँ पे अगर मैं पेस्ट करना चाहूँ तो मैं इसे यहाँ पे पेस्ट कर सकता हूँ, लेकिन ये अच्छा नहीं लग रहा है, इसलिए मैं अभी यहाँ पे कंट्रोल प्लस जेड का यूज़ करने वाला हूँ। तो इस तरह से आप एक टेक्स्ट को Cut, कॉपी और पेस्ट कर सकते हो। लेकिन आप अगर चाहते हो कि टेक्स्ट बॉक्स को ही कॉपी कर लें और उसे किसी दूसरी जगह पेस्ट करें। अब हम मैं आपको पहले बताता हूँ टेक्स्ट बॉक्स क्या होता है। यहाँ पर भी ये आपको बॉक्स दिख रहा होगा, ये टेक्स्ट बॉक्स है। अगर मैं इसके ऊपर आऊँ तो यहाँ पे आपको एक बॉक्स दिख रहा होगा, ये टेक्स्ट बॉक्स है। तो इस टेक्स्ट बॉक्स को हम लोग क्रिएट इसकी मदद से करते हैं। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे ये टेक्स्ट बॉक्स बन गया। अगर मैं इसमें कुछ लिखूँ, जैसे मैं ए बी सी डी, तो ये हमारे टेक्स्ट बॉक्स के अंदर है, हमारे टेक्स्ट बॉक्स के अंदर ये हमारा टेक्स्ट है।
तो मैं इसे भी तो फ़िलहाल डिलीट कर देता हूँ, लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि इस पूरे टेक्स्ट, इसकी जो टेक्स्ट है इसके टेक्स्ट बॉक्स को मैं सेलेक्ट करूँ, तो मैं यहाँ ये जो लाइन आपको आउटलाइन दिख रहा है मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा और अब मैं इसे चाहूँ तो मैं कॉपी कर सकता हूँ और इसे मैं पेस्ट कर सकता हूँ। यहाँ देखिए हमारे एक सामने एक नया टेक्स्ट बॉक्स आ चुका है। मैं इसे कट कर लेता हूँ और मैं अगर चाहूँ तो इसे दूसरी जगह पेस्ट कर सकता हूँ। तो मैं पेस्ट करने के लिए क्या करता हूँ, सबसे पहले एक न्यू स्लाइड को क्रिएट करता हूँ। न्यू स्लाइड को क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पे इस खाली सेक्शन में मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ और मुझे यहाँ पे न्यू स्लाइड का ऑप्शन दिख रहा है। मैं न्यू स्लाइड के ऊपर आया और मैं अब इसे सबसे पहले ब्लैंक कर लेता हूँ, क्योंकि मैं अभी तक ब्लैंक प्रेजेंटेशन को ही सिलेक्ट करता था। तो मैं इसे यहाँ पर ब्लैंक कर लेता हूँ। तो मैं लेआउट में आऊँगा और इसे मैं ब्लैंक कर लिया। अब यहाँ पे कुछ भी आपको देखने को नहीं मिल रहा है। तो मैंने अभी यहाँ पे इस JR Gurukul जो है हमारा, उसके मैंने टेक्स्ट बॉक्स को कट किया है यहाँ से और अब मैं इसे यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए हमारे सामने ये हमारा जो टेक्स्ट बॉक्स था वो यहाँ पे प्लेस हो चुका है। तो इसी तरह से आप एक स्लाइड के टेक्स्ट बॉक्स को यहाँ से कट कर सकते हो या कॉपी कर सकते हो और फिर मैं वापस दूसरे स्लाइड में आके आप इसे पेस्ट कर सकते हो। तो इस तरह से आप कट, कॉपी और पेस्ट का यूज़ करते हो किसी भी टेक्स्ट बॉक्स या टेक्स्ट को कट, कॉपी करने में। लेकिन अब आप चाहते हो कि आप स्लाइड को ही कट, कॉपी या पेस्ट करो, मतलब कि अगर हम स्लाइड को कट, कॉपी, पेस्ट करते हैं तो हमारा जो पूरा कंटेंट है वो कॉपी या पेस्ट कट हो जाता है और फिर जाके उसे हम दूसरी जगह पेस्ट कर सकते हैं। पूरे स्लाइड को, पूरे स्लाइड को अगर हम सेलेक्ट करते हैं और फिर हम कट यहाँ पे करते हैं तो हमारे स्लाइड यहाँ देखिए गायब गायब हो चुका है। अब मैं जो अभी जो यहाँ से जो मैंने स्लाइड को कट किया उसे मैं इसके ऊपर चाहूँ तो यहाँ पे पेस्ट कर सकता हूँ। तो अभी मैंने जो स्लाइड को यहाँ पे कट किया था उसे मैंने इसके ऊपर पेस्ट कर दिया। अभी पहले क्या था, हमारा ये जो स्लाइड था ये ऊपर था फर्स्ट नंबर में, लेकिन अब हमारा क्या हुआ, जो हम जो दूसरा स्लाइड जो भी मैंने क्रिएट किया आपके सामने वो अब चला गया है फर्स्ट नंबर पे। तो इस तरह से हम स्लाइड को सिलेक्ट कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं और फिर हम पेस्ट कर सकते हैं। अब हम फाइनल बात करते हैं कि अगर हम किसी एलिमेंट को कट, कॉपी, पेस्ट कैसे करते हैं। तो इसके लिए हम चलिए सबसे पहले तो कुछ एलिमेंट्स को क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पे मैं कुछ शेप्स को बना लेता हूँ। यहाँ पे मैं एक स्माइली ड्रॉ कर लेता हूँ। मैं इसे कलर ये सब तो मैं बाद में दूंगा, अभी मैं इसे फ़िलहाल ऐसे ही रहने देता हूँ। और यहाँ पे मैं कुछ और भी शेप्स देखता हूँ, कुछ अच्छे शेप्स और भी हैं तो मैं उसका भी यूज़ कर लेता हूँ एक दो। तो यहाँ पे मैं एक प्लस के साइन को भी यहाँ पे बना लेता हूँ। तो ये मैंने यहाँ पे प्लस के साइन को भी ऐड कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने एक स्माइली और एक मैंने प्लस के साइन को ऐड किया है। अब मैं इसे कट, कॉपी और पेस्ट करना चाहूँ तो मैं बड़ी आसानी से कर सकता हूँ। मैं अगर स्माइली को मैं कॉपी करना चाहूँ तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, कॉपी पे आऊँगा और फिर मैं इसे पेस्ट कर दूँगा। हमारा जो ये स्माइली है वो कॉपी होके यहाँ पे आ चुका है। उसी तरह से अगर मैं चाहूँ तो इसे मैं कट करके दूसरी जगह, दूसरी स्लाइड में पेस्ट भी कर सकता हूँ। मैं इसे यहाँ पे कट करता हूँ और अब मैं इसे यहाँ पेस्ट करना चाहूँ तो मैं इसे यहाँ पे पेस्ट भी कर सकता हूँ। तो आप इस तरह से किसी भी एलिमेंट को कट, कॉपी और पेस्ट कर सकते हो। अब हम आगे देखते हैं कि हम क्लिप बोर्ड का यूज़ कैसे करते हैं। अभी तक मुझे केवल एक एलिमेंट को सिलेक्ट करना था तो मैं कट किया, कॉपी किया, पेस्ट किया, मुझे जो भी मन, मैं जो भी करना चाहता था मैंने कर लिया।
एक एलिमेंट को सिलेक्ट किया।
लेकिन अगर एक साथ मुझे मल्टीपल एक, दो, तीन, चार, इन चारों को एक साथ कॉपी करना है और उसे बारी बारी से अलग अलग जगह पर पेस्ट करना है तो मैं क्या करूँगा? तो इसके लिए हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा एक क्लिपबोर्ड का ऑप्शन मिलता है। हम क्लिपबोर्ड का यूज़ करेंगे और इन सारे एलिमेंट्स को एक साथ अपने दूसरे स्लाइड में पेस्ट कर सकते हैं। तो मैं सबसे पहले दूसरे स्लाइड को सबसे पहले तो यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। कंट्रोल प्लस ए करूँगा तो यहाँ पे कंट्रोल प्लस ए करने के बाद ये सारे जो हमारे एलिमेंट हैं वो सिलेक्ट हो गए हैं। अब मैं इसे यहाँ से डिलीट कर देता हूँ या फिर मैं यहाँ से इसे कट कर देता हूँ। हमारा ये स्लाइड है वो क्लियर हो चुका है, पूरी तरह से क्लियर हो चुका है। अब मैं वापस अपने पहले वाले स्लाइड में आऊँगा और मैं क्लिप बोर्ड को यहाँ से स्टार्ट करूँगा। ये देखिए हमारे सामने क्लिप बोर्ड का ऑप्शन स्टार्ट हो चुके आ चुका है। मैं इसे डिलीट कर देता हूँ अभी तक। अभी मेरा क्लिप बोर्ड पूरी तरह से खाली है। अब मैं इस एलिमेंट को कॉपी करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ कॉपी पे क्लिक कर लेता हूँ। मैं इस एलिमेंट को कॉपी करना चाहता हूँ तो मैं इस एलिमेंट को यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। मैं अपने इस टेक्स्ट बॉक्स को कॉपी करना चाहता हूँ तो मैं इस टेक्स्ट बॉक्स को कॉपी कर लेता हूँ। और मैं अपने इस एलिमेंट को भी अगर कॉपी करना चाहूँ तो मैं इस एलिमेंट को भी यहाँ पे कॉपी कर सकता हूँ। यहाँ पे आप 24 आइटम को यहाँ पे कॉपी आप कर सकते हो। यहाँ पे अगर मैं देखिए आपको एक चीज़ और मैं दिखलाता हूँ। यहाँ पर इस कॉर्नर पे आप ध्यान दें तो मैं जब यहाँ से किसी भी आइटम को सिलेक्ट करके कॉपी करता हूँ तो यहाँ पे आपको देखिए 5 आउट ऑफ 24 क्लिपबोर्ड, मतलब आपने अभी तक पाँच एलिमेंट को सिलेक्ट किया है 24 आइटम में। आपने पाँच आइटम को अभी तक सिलेक्ट किया है 24 आइटम में, मतलब आप यहाँ पे 24 आइटम ही केवल रख सकते हो, आप इससे ज़्यादा यहाँ पे आइटम्स को नहीं ऐड कर सकते हो। अगर आप तब क्या होगा, अगर जब 24 से आप ज़्यादा कोई एक आइटम ऐड कर देते हो तो आपने जो फर्स्ट में सेलेक्ट किया था, मान लीजिए हमारा जो ये आइटम है 24 हो चुका है और आप अब 25 आइटम को सिलेक्ट कर लेते हो तो हमारा जो पहला आइटम जो मैंने सबसे फर्स्ट में जो सिलेक्ट किया था वो हमारा डिलीट हो जाएगा।
तो अब चलिए हम सबसे पहले तो दूसरे स्लाइड में आते हैं और इसे हम बारी बारी से पेस्ट करते हैं। तो हम चलिए इसको पेस्ट करते हैं, ये हमारा पेस्ट हो गया। मैं इसे पेस्ट करना चाहूँ तो इसे मैंने पेस्ट कर दिया, मैं इसे पेस्ट करना चाहूँ तो मैंने इसे पेस्ट कर दिया और मैं इसे पेस्ट कर दिया। तो ये बहुत आसानी से एक बार में मैंने अपने एक स्लाइड से सारे एलिमेंट को कॉपी किया और मैं बड़ी आसानी से दूसरे स्लाइड में जाकर क्लिप बोर्ड की मदद से सब कुछ मैंने पेस्ट कर दिया। तो ये एक अच्छा फीचर है माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा जो हमें हमारे काम को बहुत आसान करता है, हमारे जो डिफ़िकल्टी लेवल है उसे बहुत कम करता है। तो हम आज की इस क्लास में cut copy paste, clipboard और साथ में मैंने टेक्स्ट बॉक्स और टेक्स्ट और मैंने स्लाइड को कॉपी पेस्ट करना आपको सिखलाया है। तो चलिए अब हम वापस अपने क्लास की तरफ चलते हैं। तो आज के इस क्लास में हम लोगों ने सीखा टेक्स्ट, टेक्स्ट बॉक्स और स्लाइड को सिलेक्ट करना और होम टैब के अंदर हम लोगों ने सीखा cut copy paste option का यूज़ करना और साथ में हम लोगों ने क्लिप बोर्ड का भी यूज़ करके देखा है। तो आज के इस क्लास में इतना ही। अब मैं मिलता हूँ आपसे अगले क्लास में, जिस क्लास में हम लोग इस कोर्स को थोड़ा और आगे लेकर बढ़ेंगे। तब तक के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे आगे आने वाली क्लासेस आपसे मिस ना हो। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगले क्लास में, तब तक के लिए have a nice day, thank you.